Hello everyone, welcome to my channel wheel of fortune double one double one. मैं हूं आप सबके tarot card reader and healer Purba Ghosh. कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप सब बहुत अच्छे हो गाइस। सो, आज की जो रीडिंग है वो बहुत रिक्वेस्टेड टॉपिक पर है। आज हम नो कॉन्टैक्ट के प्रेडिक्शन करेंगे। हम देखेंगे आप जिस इंसान के साथ नो कॉन्टैक्ट में हो वो इंसान आपको याद करते भी हैं या भूल चुके हैं, और वो आपसे बात क्यों नहीं करते, क्या मेन रीज़न है कि वो सामने से आपको कॉल मैसेज नहीं करते, नो कॉन्टैक्ट बना हुआ है बहुत टाइम से, और नेक्स्ट टाइम वो आपको कब कॉन्टैक्ट करेंगे, टाइमिंग भी हम, हम देख लेंगे। सो, आज आपको उसी इंसान के नाम के पहले अक्षर के अकॉर्डिंगली ग्रुप सिलेक्ट करना है। ओके, तो अगर उस इंसान का नाम A B C G H I O N M S T Y या यू में से शुरू होता है तो आपको ग्रुप वन चूज़ करना है। और अगर आपके पर्सन का नेम का first letter D E F K J L Q P R W V X या जेड में से है तो आपको ग्रुप टू चूज़ करना है। ठीक है, आपके इस पर्सन का जो ऑफिशियल नेम है उस नेम का फर्स्ट लेटर के अकॉर्डिंगली आप ग्रुप सिलेक्ट करें, ग्रुप वन, ग्रुप टू। सो एक टाइमलेस रीडिंग है, जनरल रीडिंग है, आप सबके लिए है, आप सब इसे देख सकते हो। बाकी डिटेल्स के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करें, सारी डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। ओके, सो चलिए बिना किसी देरी के हम स्टार्ट कर लेते हैं आज की रीडिंग को और देख लेते हैं कि जिनके साथ आप नो कॉन्टैक्ट में हो और उन वो आपको कॉन्टैक्ट क्यों नहीं कर रहे हैं और कब तक करेंगे। हेलो ग्रुप नंबर वन, अगर आपके पर्सन का नेम का first letter A B C G H I O N M S T Y या यू में से है तो देख लेंगे कि अगर आप उनके साथ नो कॉन्टैक्ट में हो तो वो किस रीज़न से आपसे बात नहीं कर रहे हैं, किस रीज़न से कॉल मैसेज नहीं कर रहे हैं और कब तक कॉन्टैक्ट करेंगे वो आपको। पेड पर्सनल रीडिंग्स के लिए, एनर्जाइज जेमस्टोन्स क्रिस्टल्स रेमेडीज़ के लिए या फिर एक्टिवेटेड मिस्ट स्प्रे के लिए आप मुझे गिवन व्हाट्सअप नंबर पर, इंस्टा आईडी पर कांटेक्ट कर सकते हो। सारे कॉन्टैक्ट डिटेल्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऑलरेडी गिवन है, तो ज़रूर चेक कर लीजिएगा और वीडियो में आपको मेरा व्हाट्सअप नंबर भी दिख रहा होगा। ओके, तो आप कांटेक्ट कर सकते हो। तो चलिए बिना किसी देरी के स्टार्ट कर लेते हैं आज की रीडिंग को। जब तक मैं शफलिंग कर रही हूँ आप लोग प्लीज़ पॉजिटिव रहिएगा एंड फोकस बनाकर रखिए जिस भी पर्सन से रिलेटेड आप जानना चाह रहे हो। Okay, let's see.
Okay, we have the High Priestess, we have Ten of Wands, we have Ace of Cups, we have the Wheel of Fortune, we have Seven of Wands, we have Five of Cups. Bottom of the deck से we have King of Cups. Okay, so देख लेते हैं कि क्या मेन रीज़न है, किस वजह से आपके इंसान आपके साथ रिश्ते को ठीक नहीं कर रहे हैं या कांटेक्ट आपको नहीं कर रहे हैं, कॉल मैसेज नहीं कर रहे हैं, और अगर मैसेज कॉल कर भी रहे हो तो इग्नोर कर रहे हैं, ठीक है, क्यों कर रहे हैं ये देख लेते हैं। सबसे पहली चीज़ with the high priestess card यहाँ पर दिख रहा है कि आपके पर्सन अपने लाइफ में बहुत ग्रो करना चाह रहे हैं, ठीक है। उन्हें ऐसा फील होता रह-, रहता है कि उनके लाइफ में बहुत सारी चीज़ों की इनकम्प्लीटनेस है, वो बहुत स्कैटर्ड फील करते हैं। उन्हें ऐसा फील होता है कि वो अपने करियर में स्टेबल नहीं है, इमोशनली वो क्या फील करते हैं उसे वो कंसिडर नहीं कर पाते हैं, ठीक है, मेंटली वो स्टेबल नहीं है, लाइफ में बहुत कुछ उतार चढ़ाव बना हुआ है, ठीक है, कुछ भी अच्छे से नहीं हो पा रहा है। तो आपके जो पर्सन है वो कहीं ना कहीं जैसा अपने आप को देखना चाहते हैं, अपने लाइफ को देखना चाहते हैं, वैसे वो मैनिफेस्ट नहीं कर पा रहे हैं, एग्जीक्यूशन नहीं कर पा रहे हैं। तो जिसकी वजह से कहीं ना कहीं उनको एक इनकम्प्लीटनेस फील होती है कि एक बैलेंस नहीं है मेरे लाइफ में, मेरे लाइफ में भी मुझे ये करना है, मुझे ये करना है। तो इस तरीके की मुझे दिख रही फ्रस्ट्रेशन इनके अंदर बहुत ज़्यादा काम करती है, ठीक है। एंड इसके चलते मुझे यहाँ पर दिख रहा है कि आपके पर्सन कहीं ना कहीं फील करते हैं कि वो इस रिश्ते में भी इनजस्टिस करते हुए आए हैं। जब जब वो आपके साथ रहे हैं या जब जब उन्होंने आपसे बात करी है तो आपको सेटिस्फैक्शन, आपको हैप्पीनेस या, या you know आपको बैलेंस्ड फील करवाने के जगह उन्होंने आपको ज़्यादा तकलीफ़ दिया है, ज़्यादा प्रॉब्लम्स क्रिएट करी है, दुख दिया है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं उन्हें ऐसा फील होता रहा है समय के साथ साथ कि कहीं ना कहीं वो इस रिश्ते में इनजस्टिस करते हुए आए हैं। एंड, uh, उनके अंदर जो आपके प्रति प्यार है उस प्यार को एक्सप्रेस करने के जगह वो आपको फील करवाते हुए आए हैं कि उनके दिल में आपके प्रति इज्जत या प्यार नहीं है, ठीक है। तो मुझे यहाँ दिख रहा है कि इस पर्सन को डीप रियलाइजेशन है कि अभी वो एक जिस सिचुएशन में है अपने लाइफ के, ठीक है, अपने लाइफ के जिस परिस्थितियों से वो गुजर रहे हैं उस परिस्थितियों में ये इंसान जस्टिस नहीं कर पा रहे हैं इस रिश्ते का, इस प्यार का, ठीक है। एंड इसके वजह से मुझे यहाँ दिख रहा है कि आपके पर्सन को ऐसा फील होता है कि वो आप, वो खुद एक कल्प्रिट है, वो सिर्फ आपको दुख देना जानते हैं, आपको प्रॉब्लम्स देते हैं, उनकी खुद की अनस्टेबिलिटी का इफेक्ट आप पर आ जाता है, एंड आप बेवजह उनके लिए दुखी हो जाते हो, ठीक है, उनके रहने से भी आप दुखी हो जाते हो। तो उन्हें कहीं ना कहीं ऐसा लगता है कि पहले वो अपने लाइफ के चीज़ों को पूरा करें, पहले अपने इस प्रॉब्लम से निकल कर आएँ और जिसमें वो फंसे हुए या जिसमें वो स्ट्रगल कर रहे हैं उससे निकल कर आएँ, एंड then फिर वो इस रिश्ते पे पूरा पूरा अपना ध्यान मन सब लगाएं और पूरे शांति के साथ लगाएं, क्योंकि उन्हें ऐसा लगता है कि अगर आप उनके लाइफ के पर्सनल प्रॉब्लम्स के रहते अगर वो आपके साथ रिश्ते को निभाते हैं, कनेक्टेड रहते हैं, बात करते हैं, मिलने आते हैं, तो कहीं ना कहीं वो आपको बार बार दुख ही देंगे किसी ना किसी तरीके से, बार बार आपको ऐसा फील करवा देंगे कि ये इंसान एक गलत इंसान है जिनसे आप उम्मीदें रख रहे हो या प्यार कर रहे हो, और ये नहीं चाहते आपको खोना किसी भी हाल में, ठीक है। और इन्हें ऐसा फील होता है कि अभी का जो सिचुएशन है उसमें अगर ये इंसान आपसे जुड़ने की ज़्यादा कोशिश करेंगे तो चांसेस रहेंगे कि आप दोनों के बीच में ज़्यादा झगड़ा हो, ज़्यादा आपको दुख मिले, ये इंसान उल्टा सीधा आपको बोल दे या गुस्सा करे आपको या आपसे रूड हो जाए और फिर ये रिश्ता ज़िंदगी भर के लिए टूट जाए, जो ये इंसान अफोर्ड नहीं कर सकते। तो ये इंसान जानते हैं कि इनके दिल में बहुत प्यार है, लेकिन इंसान ये भी जानते हैं कि ये इंसान आपको दिल खोल के तभी प्यार कर पाएंगे जब इनके मन में शांति होगी, इनको अपने लाइफ जिस तरीके से चाहिए उस तरीके से इन्हें अपनी लाइफ मिलती हुई नज़र आएगी, ठीक है। तो अभी अगर आपका ब्रेकअप हो चुका है, सेपरेशन हो चुका है, नो कांटेक्ट है आपका, तो कहीं ना कहीं इन्हें ऐसा लगता है कि इनकी खुद की गलतियां हैं, इनके पास बहुत कुछ नहीं है देने के लिए और बहुत सारी चीज़ें ये अफोर्ड भी नहीं कर पाते हैं, और जब आप इनके साथ रहकर ही दुखी हो जाते हो तो उनके उनके लिए ये बेस्ट होगा कि अभी वो आपको स्पेस दें, ठीक है, आप इनके वजह से दुखी ना हो और ये अपने लाइफ में सारी चीज़ों को you know fix करें, अपने लाइफ के प्रॉब्लम से निकले, सो that जब ये इंसान वापस आए तो ये इंसान आपको ढेर सारा प्यार कर पाए जो आप डिज़र्व करते हो, ठीक है। तो मेन रीज़न ये इस वजह से आपसे बात नहीं कर रहे हैं क्योंकि इन्हें ऐसा लगता है कि इस पीरियड में अगर वो आपसे कनेक्टेड रहेंगे तो आप दोनों के कनेक्शन के बीच में टॉक्सिसिटी बढ़ने के बहुत चांसेस होगी, ठीक है। और इतनी टॉक्सिसिटी बढ़ जाएगी कि आप इस इंसान को बहुत बुरा मानने लग जाओगे और इनका जो प्यार है, जो सच में ये आपको चाहते हैं, वो चाहत, वो प्यार आपको कभी दिख नहीं पाएगा। तो ये चाहते हैं कि पहले ये अपने लाइफ के कुछ प्रॉब्लम्स को ठीक करें या लाइफ में अचीव करें, लाइफ में तरक्की करें, उसके बाद ये इंसान आपसे कांटेक्ट करे या आपके साथ कनेक्शन को बढ़ाए एंड उसमें पूरा का पूरा इन्वेस्टमेंट दे, इमोशनल लेवल पर, मेंटल लेवल पर, ठीक है। ये चीज़ मुझे यहाँ दिख रही है। तो आपके पर्सन मुझे बहुत सीरियस नज़र आ रहे हैं, ठीक है। मुझे यहाँ पर नज़र आ रहा है कि इस पर्सन को रियलाइजेशन हुआ है कि इनकी खुद की प्रॉब्लम्स इन्होंने आपके ऊपर बहुत बार धकेल दिया, आपको बहुत बार you know blame किया है, आपको बहुत बार बुरा फील करवाया है, बहुत बार इनके मूड स्विंग्स हुए हैं, ठीक है। लेकिन अब उन्हें कहीं ना कहीं महसूस होता है कि आप वो सारी चीज़ें डिज़र्व नहीं करते हो जो वो बेवजह आपके तरफ करते हुए आए हैं, रूड बिहेवियर करना, इग्नोर करना, मूड स्विंग्स आ जाना, मूड फ्लक्चुएट करना, अनसर्टिनिटी, कोई कमिटमेंट नहीं, कुछ श्योरिटी नहीं, तो ये सब गलत है। लेकिन फिर ये इंसान ये भी समझ रहे हैं कि ऐसे वो कंटिन्यू नहीं कर सकते हैं। अगर आ, उन्हें आपका प्यार चाहिए होगा, आपको खुश रखना होगा, तो उन्हें सबसे पहले खुद श्योर होना पड़ेगा, खुद माइंड एंड उनके इमोशंस को स्टेबल होना पड़ेगा, ठीक है। तब जाके वो प्रोसीड करेंगे तो आपके, आप दोनों के कनेक्शन में चीज़ें फ्रूटफुल तरीके से आगे बढ़ पाएंगी, ठीक है। तो ये चीज़ यहाँ पर मुझे बहुत नज़र आ रही है। So they are trying really hard कि वो अपने लाइफ में जो भी चाह रहे हैं, लाइक जो भी लाइफ में पाना चाहते हैं वो पालें, या कोई भी लाइफ में प्रॉब्लम में फंसे हैं तो उस प्रॉब्लम से निकलने के लिए ये दिन रात मेहनत कर रहे हैं, ठीक है। ये डेफिनेटली नहीं चाहते हैं कि जैसे लोग इनको छोड़ के गए हैं, इनके अपने इनको छोड़ के गए हैं, वैसे आप भी इन्हें छोड़ कर जाओ, जिस वजह से उन्हें, उन्होंने स्पेस को क्रिएट करा है, क्योंकि उन्हें पता है कि इस स्पेस से आप दोनों थोड़ा-थोड़ा दुखी होगे, लेकिन साथ रह के जब रोज़-रोज़ झगड़ोगे या रोज़-रोज़ वो इंसान आपको हर्ट करेंगे तो उससे आपका दिल पूरा टूट जाएगा, ठीक है, जो वो नहीं होने दे सकते। तो यही मेन रीज़न है कि आपके पर्सन जो है वो कुछ इनिशिएट नहीं कर रहे हैं, because they are suffering in their own life, ठीक है। ये एक रियल, अ, मुझे दिख रही है। एंड इनका माइंडसेट अलग है। आपका माइंडसेट हो सकता है कि प्रॉब्लम में भी आप साथ निभाना जानते हो, ठीक है, आप सामने वाले को खुश रखना जानते हो, लेकिन ये इंसान हो सकता है नहीं जानते हैं कि खुद के लाइफ में प्रॉब्लम होने पे भी कैसे रिश्ते निभाए जाते हैं या कैसे सामने वालों को खुश किया जाता है और अपने प्रॉब्लम्स को दूसरों में नहीं बांटा जाता। हो सकता है इस इंसान को वो आइडिया नहीं है, क्योंकि सबकी अपब्रिंगिंग, सबकी माइंडसेट, ठीक है, सही, अ, एक, एक जैसी नहीं होती है, ठीक है। लोग अलग-अलग फैमिली में, अलग-अलग एनवायरनमेंट में बड़े होते हैं, तो लोगों के अलग परसेप्शंस होना, अलग थॉट प्रोसेस होना बहुत जनरल है, ठीक है। सो अब हम देख लेते हैं कि आपके पर्सन आपको कब तक कांटेक्ट करेंगे। We have door to personal healing and happiness number 34। We have door to romance number 33। Okay, तो मुझे यहाँ पर दिख रहा है कि आपके जो पर्सन हैं, अ, उनको कांटेक्ट करने में थोड़ा सा वक्त लग सकता है, लेकिन एक से डेढ़ महीने के बीचों बीच में ये इंसान डेफिनेटली आपको रीच आउट करेंगे, कॉल करेंगे, मैसेज करेंगे। थोड़ा सा और आपको वेट करना पड़ेगा क्योंकि ये चाहते हैं कि ये परमानेंटली उस चीज़ों को फिक्स करें एंड then आपके पास आए। तो इनके दिमाग में आप रोज़ आते हो, रोज़ याद करते हैं, रोज़ इनका बात करने का मन होता है, लेकिन ये खुद को रोक लेते हैं यही सोचकर कि नहीं, पहले मैं खुद अच्छे पोजीशन पे आऊँ हर एक लेवल पे, उसके बाद मैं इस रिश्ते को अच्छे से निभाऊँ, इसलिए मैं तभी कांटेक्ट करूँगा या करूँगी या तभी मैं कनेक्शन को बढ़ाने का सोचूँ, ठीक है। तो एक से डेढ़ महीना आपको थोड़ा ज़्यादा वेट करना पड़ेगा, बस एक डेढ़ महीने के अंदर अंदर डेफिनेटली ये पर्सन आपको कांटेक्ट करेंगे। सो अगर आप इसी वक्त रीडिंग को देख रहे हो तो आप समझ लीजिए कि ये इंसान आपको मार्च के एंड तक, ठीक है, कांटेक्ट कर लेंगे। और क्योंकि एक टाइमलेस रीडिंग है तो जब भी आप वीडियो देखो एक से डेढ़ महीना पकड़ लीजिए, उसके बाद इस पर्सन का कॉन्टैक्ट 110% आपको आ जाएगा। और ये ऐसा कॉन्टैक्ट होगा जो कि बहुत स्टेबल, सिक्योर एंड परमानेंट वाला होगा। ओके, सो गाइज़ ये थी आप लोग की रीडिंग। I hope आपको पसंद आएगा। पसंद आए तो please do like, comment, share and subscribe guys. मैं मिलती हूँ आप लोग को नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye group one. Hello group number two. अगर आपके पर्सन का नेम का first letter D E F K J L Q P R W V X या जेड में से है तो देख लेंगे कि अगर आप इन इस इंसान के साथ नो कांटेक्ट में हो सो ये इंसान आपसे क्यों कांटेक्ट नहीं कर रहे हैं, क्यों बात नहीं कर रहे हैं, क्या मेन वजह है इसके पीछे कि वो आपसे दूर हैं, और अगर कांटेक्ट करेंगे तो कब तक करेंगे, टाइमिंग भी हम चेक करेंगे। पेड पर्सनल रीडिंग्स के लिए energise gemstones, crystals, activated mist spray या रेमेडीज़ के लिए आप मुझे गिवन व्हाट्सएप नंबर पर, इंस्टा आईडी पर कांटेक्ट कर सकते हो। सारे कॉन्टैक्ट डिटेल्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है और आपको मेरे वीडियो में मेरा व्हाट्सएप नंबर भी दिख रहा होगा, तब ज़रूर से ज़रूर मैसेज कर सकते हो किसी भी सर्विसेज को अवेल करने के लिए। तो चलिए बिना किसी देरी के स्टार्ट कर लेते हैं आज की रीडिंग को। जब तक मैं शफलिंग कर रही हूँ आप लोग प्लीज़ पॉजिटिव रहिए एंड फोकस बनाकर रखिए जिनसे रिलेटेड भी आप जानना चाह रहे हो। Okay, let's see. We have death card, we have Six of Cups card, we have Nine of Swords card, we have Ace of Coins card, we have the Empress card, okay, we have King of Cups card, okay, and bottom of the deck say we have Five of Swords card, okay. Okay, so देख लेते हैं कि आपके पर्सन आपसे क्यों बात नहीं कर रहे हैं, क्यों कॉल मैसेज नहीं कर रहे, कांटेक्ट नहीं कर रहे हैं आपको, क्या मेन रीज़न है, क्या मेन वजह है इसके पीछे। सबसे पहले चीज़ विद डेथ कार्ड, मुझे यहाँ पर दिख रहा है कि आपके पर्सन को बहुत ज़्यादा इनसिक्योरिटीज़ हैं, ठीक है। उन्हें आपके ऊपर बहुत डाउट होता है, वो कभी कभार बहुत आपको बिलीव कर लेते हैं तो कभी कभार आप पे बिलीव नहीं कर पाते हैं। उन्हें ऐसा फील होते रहता है कि आप उनसे कुछ छुपाते हुए आए हो या आपके पास बहुत ऑप्शन है, चॉइसेस हैं, या पता नहीं आप सच्चे इंसान हो या नहीं। तो कहीं ना कहीं इनको बहुत इनसिक्योरिटीज़ एंड बहुत ट्रस्ट इश्यूज़ हैं इस इस रिलेशनशिप को लेकर। इनको समझ नहीं आता है कि ये रिलेशनशिप सही है या नहीं है, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा स्केप्टिकल रहते हैं, अनश्योर रहते हैं, बहुत ज़्यादा ओवर थिंकिंग करते हैं।
ठीक है। एंड ओवर थिंकिंग के चलते ना ये जो प्यार करते हैं आपको और इनके मन में जो जेस्चर्स आता है, कुछ एफर्ट्स डालने का इनका मन करता है आपके प्रति, आपको प्यार जताने का मन करता है, उस चीज़ को जताने के साथ साथ इनका डर भी साथ साथ आ जाता है, ठीक है। ये चीज़ मुझे यहाँ पर दिख रही है। तो जो सेल्फलेस वे में, लविंग वे में, बिना किसी नेगेटिविटी के जो एफर्ट्स, जो प्यार करना चाहिए एक इंसान को, वो ये पर्सन नहीं कर पाते हैं। इन्हें बार बार ऐसा फील होता है कि कोई एक नेगेटिव एनर्जी काम कर रही है जो कि आप दोनों के रिश्ते को दूर करना चाहती है। एंड पता नहीं जब भी ये आपके लिए कुछ करना चाहते हैं या आपको प्यार देना चाहते हैं तो वो चीज़ नेगेटिविटी में बदल जाती है, ठीक है, टॉक्सिसिटी में बदल जाती है। इनको डर लगने लग जाता है, ठीक है, उस प्यार जताने के तरीके में, उस बात करने के तरीके में या कुछ स्पेशल करने के तरीके में इन्हें ऐसा फील होने लगता है कि ये शायद कुछ सही नहीं कर रहे हैं या आपके टूवर्ड्स एफर्ट डालकर शायद they are not doing the right thing, ऐसी उन्हें फील होने लग जाती है, ठीक है। एंड यही डर के वजह से you know इन्हें ऐसा फील होता है कि ये ढंग से आपके साथ रेसिप्रोकेट नहीं कर पाते हैं, ठीक है, ढंग से रह नहीं पाते हैं, साथ रहते भी हैं तो खुश नहीं रह पाते हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं इन्हें फील होता है कि कोई एक नेगेटिव एनर्जी इनके ऊपर काम करती रहती है जो कि इनको पॉजिटिव होने ही नहीं देती। जब जब वो आपके साथ खुश होते हैं, नेक्स्ट पल ही कुछ ऐसा हो जाता है कि आप दोनों के बीच में या तो झगड़ा हो जाता है या आपकी कोई बातें उन्हें बुरी लग जाती है या अचानक से you know अजीब फील करने लगते हैं और उन्हें ऐसा फील होता है कि इन्हें you know आपसे अब दूर जाना है, उन्हें अब साथ नहीं रहना, ऐसा उन्हें फील होने लगता है। तो somehow they are mentally struggling, ठीक है। एंड यही मेंटल इश्यूज़ जो हैं इनको कहीं ना कहीं आपके साथ स्टेबल कनेक्शन में आने नहीं दे रहे हैं। हो सकता है इस इंसान के ऊपर ब्लैक मैजिक हो, हो सकता है कि इस पर्सन की you know planetary issues हो, हो सकता है कि फैमिली इशू हो, या हो सकता है कि इनके खुद के पास्ट ट्रॉमाज हैं जिसे वो आज तक हील नहीं कर पाए हैं एंड वो पास्ट ट्रॉमाज ही इनको कहीं ना कहीं आपके साथ पूरे तरीके से घुलने मिलने में रोकती रहती है एंड ये आपको बिलीव नहीं कर पाते हैं, विश्वास नहीं कर पाते हैं and somehow they feel like कि उनको आपसे अश्योरेंस भी नहीं मिल पाता है, ठीक है। मतलब जितना उनका डाउट बढ़ता है, आप उनके <laughs> डाउट में, उनके डाउट के आग में ना घी डाल देते हो, ठीक है, आप उसको बुझाते नहीं हो पानी डाल के। तो ये चीज़ मुझे यहाँ पर दिख रही है। तो बहुत अनसर्टन, मतलब इनके मन, इनका मन बहुत अशांत होते रहता है समय के साथ साथ, ठीक है। प्यार बहुत है, ये इंसान आपको बहुत प्यार करते हैं, ठीक है, ट्रस्ट मी, मुझे यहाँ पर बहुत प्यार दिख रहा है। ये इंसान सेल्फलेसली आपके लिए सब कुछ करना चाहते हैं, ये इंसान आपको अपना सोलमेट मानते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं ये फील करते रहते हैं कि मतलब समझ नहीं पाते हैं कि क्या करें, क्योंकि ये ना कभी आपके साथ बहुत खुश होते हैं तो कभी आपके साथ रह के बहुत दुखी हो जाते हैं। कभी कभी इन्हें लगता है कि आपके साथ ये बहुत अच्छे से रह पाएंगे, तो कभी कभी लगता है कि आपके साथ रहेंगे तो ज़िंदगी ख़राब हो जाएगी इनकी, ज़िंदगी भर इन्हें रोना पड़ेगा। तो ये जो प्रॉब्लम है आपके कनेक्शन का, वो आपसे अराइज नहीं हुआ है और ना ये इंसान आपको ब्लेम कर रहे हैं। इस इंसान को पता है कि इनके खुद की पर्सनल लेवल पे प्रॉब्लम्स हैं, खुद के माइंडसेट, खुद के पैटर्न्स, खुद के पास्ट ट्रॉमास, कुछ है, कुछ है जो इनको अंदर से सताती रहती है, खाई जाती है, ठीक है। और ये कन्फेस नहीं कर पाते हैं उन प्रॉब्लम्स के बारे में। एंड आप भी डेफिनेटली आप एक ह्यूमन बीइंग हो, आप कैसे समझोगे जब तक कोई इंसान आपको सामने से आकर you know express ना करे। और ये इंसान एक्सपेक्ट करते हैं कि ऑटोमेटिकली सब ठीक हो, ऑटोमेटिकली आप उन्हें समझ जाओ, जो कि हो नहीं पाता है समय के साथ साथ, ठीक है। तो मुझे यहाँ पर दिख रहा है this person is very very sensitive, ठीक है, मतलब हद से ज़्यादा सेंसिटिव है ये इंसान। एंड uh, ये इंसान खुद को लेकर ही श्योर नहीं है, ठीक है, कि इन्हें क्या चाहिए और जितना आपसे उन्हें मिलता हुआ आया है उतना इनके लिए सफिशिएंट है या नहीं। तो they are very unstable mentally, mentally they are not doing great, ठीक है। बहुत इनसिक्योर हैं लव लाइफ को लेकर, बहुत इनको डर है रिलेशनशिप्स को लेकर, फोबिया बोल सकते हो आप, लिटरली फोबिया वर्ड का मैं यूज़ कर रही हूँ, क्योंकि मुझे यहाँ दिख रहा है कि ये इंसान पर्सनली बहुत सफ़र करते हैं क्योंकि इन्हें बहुत ज़्यादा केयर, प्यार एंड बहुत ध्यान से रखने की ज़रूरत है। बट हो सकता है वो चीज़ आप भी नहीं कर पाते बिकॉज़ आपको भी समझ नहीं आता होगा कि ये इंसान आखिर चाहते क्या हैं आपसे, ठीक है। तो मुझे यहाँ पर दिख रहा है कि इस इंसान के लाइफ में डेफिनेटली बहुत प्रॉब्लम्स हैं, हो सकता है इनके पास्ट बहुत हॉन्टिंग रहा है इनके लिए, जिससे वो आज तक निकल नहीं पाए हैं, लेट गो नहीं कर पाए, हील नहीं हो पाए। तो पास्ट का डर इनको कहीं ना कहीं अभी भी काम करता है इनके दिमाग में, जिसकी वजह से वो आपसे प्यार भी करते हैं तो अपना हंड्रेड परसेंट नहीं डाल पाते हैं। कुछ स्पेशल आपके लिए करने जाते हैं तो कर तो देते हैं, लेकिन फिर इनको ऐसा लगने लगता है कि इन्होंने वेस्ट कर दिया वो चीज़ करके। अगर आपने उनका इस्तेमाल कर लिया फ्यूचर में, उन्हें चीट कर दिया फ्यूचर में, उनको छोड़ के आप चले गए, तो फिर हो गया इनका सब कुछ लॉस में चला गया। तो एक डर इनका कॉन्स्टेंटली काम कर रहा है, वो एक ब्लाइंड फेथ जो उन्हें चाहिए इस रिलेशनशिप में वो ग्रो नहीं हो पा रहा है। एंड इसी फ्रस्ट्रेशन से, इसी लैक ऑफ कमिटमेंट या स्टेबिलिटी की वजह से this person is not initiating anything, ठीक है। इन्हें ऐसा लग रहा है कि no I will not do it, अगर होना होगा तो सामने से होगा, और अगर ईश्वर ने इस रिश्ते को मेरे लिए बनाया है तो वो ही कुछ करेंगे, मैं खुद से कुछ कुछ नहीं करने वाला या करने वाली, क्योंकि ऐसा हो सकता है कि मैं फिर से कुछ करूं और फिर मुझे ही भुगतना पड़े। तो इनको खुद के कर्मों से डर लगता है, इन्हें ऐसा लगता है कि ये कुछ ऐसा कर्म ना कर दे जिससे इनको खुद भुगतना पड़े। तो कहीं ना कहीं इनको अश्योरेंस चाहिए, इनको फेथ चाहिए जो इनको अभी तक इस रिलेशनशिप से नहीं मिल पाया है, ठीक है। लेकिन प्यार आपसे बहुत करते हैं, लेकिन अभी भी इनके मन में वो विश्वास नहीं जागा है जहाँ पे ये एक चैन की सांस लेकर ये महसूस कर सकते हैं, सोच सकते हैं कि बस मुझे मेरा जीवन साथी मिल गया एंड इसे मतलब ये कहीं पर भी चले जाए मुझे ये कभी you know भूलेगा नहीं या भूलेगी नहीं, कभी चीट नहीं करेगा या करेगी, हमेशा मेरे होके रहेगी, मेरे होके रहेगा एंड मुझे ही प्यार करेगा या करेगी, ठीक है। मतलब आप तो आपकी तरफ से उन्हें वो फेथ चाहिए होगा, वो बिलीव। अगर आप इस इंसान को बहुत प्यार करते हो, इन्हें आप लाइफ टाइम के लिए चाहते हो, तो आपको दिखाना पड़ेगा ही, आपको थोड़ा ज़्यादा मेहनत करना पड़ सकता है, ठीक है। इनके ये अंदर से बहुत नाजुक है, इनको संभालना पड़ सकता है, इनको समझना पड़ सकता है। किसी चीज़ अगर इनको बुरी लग रही है, आपको दिख गया है कि ये चीज़ उन्हें हर्ट कर रही है, तो आपको उस चीज़ को रिपीट गलती से भी नहीं करना है, ठीक है। आपको इन्हें दिलासा दिलाना होगा ऑटोमेटिकली। ये कुछ आपसे पूछने नहीं वाले कि तुम मुझे प्रॉमिस करो, तुम मुझे कमिटमेंट दो, या तुम मुझे बोलो कि तुम मेरे साथ रहोगे। ये दिल से चाहते हैं कि ऑटोमेटिकली आप उन्हें ये बताओ, जताओ कि आप इनके बिना किसी और के साथ कभी नहीं जाने वाले हो, आप सिर्फ इन्हें ही चाहते हो, इनसे प्यार करते हो और ये आपकी दुनिया है। तो उनको वो वो ट्रस्ट, वो अश्योरेंस चाहिए। और जब जिस दिन उन्हें वो चीज़ फील होने लग जाएगी, ये आपके लिए दुनिया को इधर से उधर करने के लिए भी रेडी होंगे। मुझे यहाँ क्लियरली दिख रहा है ये इंसान सब कर सकते हैं आपके लिए, लेकिन उन्हें एक वो विश्वास चाहिए होगा, ठीक है। तो इनके पास डेफिनेटली हॉन्टिंग रही है, जिसके वजह से ही ये मेजर इशू अराइज हो रहा है, ठीक है। और यही मेन कारण है कि ये इंसान खुद से कांटेक्ट नहीं कर रहे हैं, क्योंकि इनको अभी भी समझ नहीं है कि ये रिश्ता फ्रूटफुल होगा या नहीं, और ये अब कुछ गलती अपने तरफ से नहीं करना चाहते। ये खुद की नज़रों में बहुत बार गिर चुके हैं, बहुत बार सेल्फ रिस्पेक्ट उन्होंने अपना मारा है। आपके लिए हो सकता है नहीं किया हो, लेकिन पास्ट में हो सकता है कि ऐसे एक्सपीरियंसेस इनके रहे हो, ठीक है, तो जिससे ये उभर नहीं पाए हैं। We have the world card number 29. We have 32, door to spirit. Okay, so देखिए मुझे यहाँ पर दिख रहा है कि ये पर्सन आपको कांटेक्ट करेंगे, ऐसा नहीं है कि कभी भी कांटेक्ट नहीं करेंगे, एंड बहुत जल्द ही करेंगे। लेकिन उस उस बातचीत में, उस कांटेक्ट में भी मुझे लग रहा है कि अनसर्टनिटी अनसर्टनिटी एंड अनक्लैरिटी रहने की चांसेस हैं। तो आपकी बातचीत इस पर्सन के साथ बहुत जल्दी हो जाएगी, ठीक है। लाइक इस रीडिंग को देखते देखते ही आपकी इस पर्सन की मैसेज कॉल रिसीव हो सकती है, ठीक है। तीन से सात दिनों के अंदर अंदर इस पर्सन का कॉल मैसेज आपको रिसीव हो जाएगा अगर नो कॉन्टैक्ट है तो। लेकिन हाँ, जब कॉन्टैक्ट आपको उस पर्सन से मिले तो आपको थोड़ा ज़्यादा मेहनत करना पड़ सकता है, आपको ट्राई करना पड़ सकता है कि इस पर्सन को आप जता जता पाओ कि डरने की कोई बात नहीं है या फिर अनक्लियर होने की बात नहीं है, आप उनको लेकर जेन्युइन हो, आपके माइंड में कोई कैजुअल एनर्जी नहीं है, आप उनको लेकर सीरियस हो। तो ये जैसे आप जताने लग जाओगे तो आपकी जो कॉन्टैक्ट है वो फ्रीक्वेंट होने लग जाएगी, वो डीपन होने लग जाएगी एंड वो कन्वर्सेशन फिर कॉम्प्रिहेंशन में बदलेगा एंड then फिर आप दोनों के बीच में वो क्लोजनेस, वो फेथ आना बिल्ड होगा, जो कि कहीं ना कहीं मिसिंग दिख रहा है। अगर आपकी तरफ से है तो एटलीस्ट आपके पर्सन की तरफ से ग्रो होना बहुत ज़रूरी है। सो गाइज, ये थी आप लोग की रीडिंग। आई होप आपको पसंद आएगा। पसंद आए तो please to like, comment, share and subscribe. मैं मिलती हूँ आप लोग को नेक्स्ट वीडियो में गाइज, तब तक के लिए बाय बाय ग्रुप टू।